Pinterest एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जहां पर आप फोटोज और वीडियोस को अपलोड कर सकते हो और इन्हीं फोटोज को अपलोड करके, वीडियोस को अपलोड करके आप एक अर्निंग भी जनरेट कर सकते हो। Pinterest के ऊपर डायरेक्ट मोनेटाइजेशन का ऑप्शन तो अभी अवेलेबल नहीं है, लेकिन आप Pinterest के ऊपर इनडायरेक्ट मेथड से ही महीने का 25 से तीस हजार रुपए कमा सकते हो। और ये अर्निंग करने के लिए आपको कोई INVESTMENT भी नहीं करना पड़ेगा, आपको सिंपली एक फोटो को डाउनलोड करना है और उसे आप रीपोस्ट करके ही Pinterest से एक अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको ऐसे पांच मेथड्स बताने वाला हूं जिनकी हेल्प से आप Pinterest से ही एक अर्निंग जनरेट कर पाओगे। और Pinterest से अर्निंग करने के लिए आपको लैपटॉप की भी नीड नहीं पड़ेगी, आप सिंपली इनकी मोबाइल ऐप को यूज करके भी सेम अर्निंग जनरेट कर पाओगे। तो अगर आप भी Pinterest को यूज करके एक अर्निंग जनरेट करना चाहते हो और घर बैठे पैसे कमाना चाहते हो यार, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहें। Hello guys, welcome to our YouTube channel Web Beast. Guys, Pinterest को लोग वीडियोस और फोटोज अपलोड करने के लिए यूज करते हैं, लेकिन Pinterest आपको एक ऑप्शन देता है कि आप अपनी पोस्ट के अंदर एक एक्सटर्नल लिंक दे सकते हो जहां से लोग फिर वहां से एक अर्निंग भी जनरेट कर पाते हैं। आज मैं आपको ऐसे ही कुछ मेथड्स बताने वाला हूं जिन पर आपको अपने लिंक्स को पेस्ट करना होगा, पोस्ट डालनी होगी और उससे आप एक अर्निंग जनरेट कर पाओगे। मैंने भी ऐसा बहुत बार करा हुआ है और इससे मैंने डेफिनेटली एक अच्छा खासा ट्रैफिक जनरेट करके अर्निंग करी हुई है। तो अगर आप भी मेरी लर्निंग से सीखना चाहते हो और Pinterest के ऊपर विदाउट INVESTMENT अर्निंग करना चाहते हो यार, तो इस वीडियो को तो लास्ट तक देखना ही। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो डेफिनेटली लाइक कर देना। इस वीडियो का लाइक टारगेट रखेंगे 800 लाइक्स, तो जल्दी से उस लाइक के बटन को दबा दो। और अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हो और आप भी ऑनलाइन अर्निंग में इंटरेस्टेड हो यार, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। तो गाइस, जो सबसे पहला अर्निंग मेथड रहेगा that will be affiliate marketing. और यहां पर मैं बात कर रहा हूं अमेजॉन एफिलिएट मार्केटिंग की। आपको अमेजॉन एफिलिएट के ऊपर अपना एक फ्री अकाउंट क्रिएट कर लेना है और फिर वहां पर आपको कुछ प्रोडक्ट्स को सिलेक्ट करना है जो कि Pinterest के ऊपर बहुत ज्यादा वायरल होते हैं। आप अगर Pinterest को जाके खोलोगे तो आपको बहुत सारी वीडियोस दिखेंगी, फोटोज दिखेंगी जो कि प्रोडक्ट्स के रिलेटेड होते हैं। सेम प्रोडक्ट्स की फोटोज को आपको अपलोड करना है और वहां पर आप अपने एफिलिएट लिंक को दे सकते हो। अब यहां पर जो चीज मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि यार बहुत सारी रील्स, वीडियोस आपने ऐसी देखी होंगी जहां पर कोई एक प्रोडक्ट होता है जिससे कोई बच्चा खेल रहा है और वो बहुत ज्यादा वायरल होता है। सेम प्रोडक्ट्स को आप अमेजॉन के ऊपर ढूंढ सकते हो, वहां से अपना एफिलिएट लिंक कॉपी करके सेम वीडियो को आपको री अपलोड करना है और वहां से आप एक बहुत बढ़िया अर्निंग जनरेट कर सकते हो। और ये चीज करना बहुत ज्यादा सिंपल है। यहां पर मैंने अपना एक अकाउंट खोला हुआ है जो कि मैंने ऐसे ही एक्सपेरिमेंट के लिए खोला था। यहां पर आप देख सकते हो अभी मेरे दो फॉलोअर्स हो चुके हैं और यहां पर मेरे को मंथली 27 व्यूज आते हैं। ये मैंने ऐसे ही खोला था, बस एक फोटो को पोस्ट करा और यहां से मेरे को बहुत अच्छा ट्रैफिक आया। अगर मैं आपको यहाँ पे अपना एनालिटिक्स चेक करवाऊं तो यहाँ पर आप देख पाओगे कि लास्ट 30 डेज के अंदर मेरे को 32 इंप्रेशंस आए हैं और यहीं पे अगर मैं इसे 90 डेज कर देता हूं तो यहाँ पर आप देख पाओगे 87 इंप्रेशंस मेरे को आए हैं जो मैंने एक साल पहले बना के छोड़ दिया हुआ था। और यहीं पे अगर मैं आपको कस्टम चेक करवा के यहाँ पर मैं आपको डेट रेंज दिखाता हूँ, स्टार्टिंग से मैंने अभी तक कितना ट्रैफिक यहाँ से जनरेट करा है, तो उसके लिए हम यहाँ पे 1 जनवरी को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख पाओगे अभी तक इन टोटल 1700 इंप्रेशंस मेरे को मिले हैं एक फोटो से जो मैंने सिर्फ डाउनलोड करी थी और अपलोड कर दी थी। आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने यहाँ पे इसे पोस्ट करा, धीरे धीरे यहाँ पे व्यूज आए और यहाँ पे एक अच्छा खासा ट्रैफिक जनरेट हो गया। तो अगर आप एक रेगुलर इंटरवल के ऊपर फोटोज वीडियोस डालते हो तो डेफिनेटली एक बहुत ही अच्छा पोटेंशियल यहाँ पे बन जाता है। और मेरी प्रोफाइल में भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा नहीं है, अगर आप मेरी प्रोफाइल को देखोगे तो यहाँ पर मैंने सिर्फ एक ही फोटो डाली है। यहाँ पे ये प्रोफाइल अच्छे से मैंने रेडी भी नहीं करी है, सिर्फ यहाँ पे अपनी जो डीपी होती है वो डाली और साथ में इस फोटो को पोस्ट कर दिया, that's it. और इस फोटो को मैंने डाउनलोड भी Pinterest से करा था, Pinterest से डाउनलोड करा, अपलोड करा और यहाँ पे ट्रैफिक भर भर के आता है। और यहीं पर आप अपना एफिलिएट लिंक देके बहुत ही अच्छे से अर्निंग कर सकते हो। अब इसके बाद जो सेकंड अर्निंग मेथड रहेगा that will be selling online merchandise. आप जैसे फोटोज को अपलोड करते हो तो बहुत सारे लोगों को उसके रिलेटेड कोई मर्चेंडाइज चाहिए, उनको अपने मोबाइल फ़ोन के कवर्स चाहिए या फिर उनको टी शर्ट्स चाहिए या फिर बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आप ऑनलाइन सेल कर सकते हो और इन चीज़ों से ही आप एक अर्निंग जनरेट कर सकते हो। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि Pinterest के ऊपर कोई डायरेक्ट मोनेटाइजेशन का ऑप्शन नहीं है, तो जो भी ट्रैफिक आपको आता है उसे आपको इन्हीं कुछ वेज के अंदर मोनेटाइज करके अर्निंग जनरेट करनी पड़ेगी। चाहे आप उससे टी शर्ट सेल कर लो, मग सेल कर लो या फिर आप किसी और ही मर्चेंडाइज को बुक सेल कर सकते हो। तो इस तरीके से आप एक बहुत ही अच्छी अर्निंग कर सकते हो। बस आपको ये आइडिया रहना चाहिए कि जो फोटोज वीडियोस आप डाल रहे हो उसके रिलेटेड कौन सा प्रोडक्ट आप सेल कर सकते हो। एग्जाम्पल के लिए अगर आप गॉड वॉलपेपर्स देते हो तो आपके जो मोबाइल कवर्स हैं उनमें अगर भगवान की फोटो होगी, कुछ कोट्स होंगे तो वो बहुत ज्यादा बिकेंगे। I hope आपको आइडिया मिल रहा होगा। इसके बाद जो नेक्स्ट अर्निंग मेथड है that is grow other social media platforms. ये डायरेक्ट अर्निंग का मेथड नहीं है, लेकिन आपको जैसे मैंने अभी दिखाया कि आपको Pinterest के ऊपर एक ट्रैफिक सोर्स मिल जाता है, बहुत ईजिली मिल जाता है, तो उसी ट्रैफिक सोर्स को यूज करके आप अपने बाकी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को ग्रो कर सकते हो, जैसे YouTube channel, Instagram page, Facebook page या फिर टेलीग्राम पेज, और उन पेजेस को फिर आप मोनेटाइज कर सकते हो अपने तरीके से और फिर वहां से एक अर्निंग जनरेट कर सकते हो। किस तरीके से ये चीजें काम करती हैं यूट्यूब वगैरह का तो आपको पता होगा। टेलीग्राम के ऊपर मैंने भी रिसेंटली आपको बताया था कि कैसे अर्निंग होती है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको आई बटन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, डेफिनेटली आप इस वीडियो के बाद उसे देख सकते हो, आपको और ज्यादा क्लैरिटी हो जाएगी। इसके बाद जो नेक्स्ट अर्निंग मेथड रहेगा that is create a shop on Pinterest. Pinterest के ऊपर आप अपनी खुद की शॉप क्रिएट कर सकते हो और फिर वहां पर अपने प्रोडक्ट्स को लिस्ट करके उन्हें सेल करके आप एक अर्निंग जनरेट कर सकते हो। यहां पर आप देख सकते हो Pinterest के ऊपर आपको ऑप्शन मिल जाता है खुद की शॉप क्रिएट करने का, जहां पर आप अपने प्रोडक्ट्स को डाल सकते हो। शॉपिफाई, वूकॉमर्स के साथ आप डायरेक्टली लिंक कर सकते हो और फिर अपने प्रोडक्ट्स को सेल करके आप वहां से एक अर्निंग भी जनरेट कर सकते हो। और प्रोडक्ट्स को सेल करना ईजी प्रोसेस है। आप जैसे फोटोज को अपलोड करते हो आपको रेगुलरली वो डालते रहनी है, वहां पर आप अपने प्रोडक्ट को अटैच करके वहां से एक अपने प्रोडक्ट्स को सेल कर सकते हो। फिर जब वो सेल होंगे तो फिर आपको अर्निंग होने लग जाएगी। अब ये बोलने में तो बहुत ज्यादा सिंपल है, लेकिन आपको थोड़ा सा यहाँ पे दिमाग लगाना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप सिर्फ सेलिंग करोगे तो फिर आपकी पोस्ट वायरल नहीं होंगी, उन पे व्यूज नहीं आएंगे और जो फॉलोअर्स एक्चुअल में आपके होंगे वो भी डेड हो जाएंगे। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको ऑर्गेनिक ग्रोथ भी लेके आनी है और साथ ही साइड बाय साइड आपको अपनी सेलिंग भी करते रहनी है। और ये चीज आपको कोई सिखा नहीं सकता है। आप जितना ज्यादा लालची बनोगे उतनी ही कम आपको ग्रोथ मिलेगी आने वाले टाइम में। तो आपको एक बैलेंस बना के चलना पड़ेगा।
आपको ऑर्गेनिक कंटेंट भी डालना पड़ेगा, जेन्युइन आपको वीडियोस फोटोज डालनी पड़ेगी और साथ ही आपको अपने प्रोडक्ट्स को भी पिच करना पड़ेगा ताकि आपको एक अर्निंग भी जनरेट होने लग जाए। अगर आप एक डेडिकेटेड वीडियो चाहते हो कि कैसे आपको Pinterest के ऊपर ग्रो करना चाहिए, कैसे आप यहाँ से अच्छे से अर्निंग कर सकते हो, फुल प्रैक्टिकल मेथड, तो अगर आप वो वीडियो चाहते हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं ट्राई करूंगा अगर ज्यादा रिक्वेस्ट आएंगी तो एक डेडिकेटेड वीडियो आपके लिए इसी टॉपिक के ऊपर लेके आ जाऊं। इसके बाद जो लास्ट अर्निंग मेथड रहेगा, जो कि मैं बहुत ज्यादा रिकमेंड आपको नहीं करूंगा, that will be link shortener website. अब यहां पर जो भी आप लिंक्स प्रोवाइड कर रहे हो Pinterest के ऊपर, उन्हें आप एक लिंक शॉर्टनर वेबसाइट से क्रिएट करके आप उस लिंक्स को मोनेटाइज भी कर सकते हो। जब जब लोग आपके उस लिंक को क्लिक करेंगे उनको कुछ एड्स दिखेंगे और उन एड से फिर आपको कुछ रेवेन्यू मिलेगा। अब ये कंसेप्ट बहुत ज्यादा सिंपल है, अगर आप डिजिटल मार्केटिंग में थोड़ा बहुत भी लिंक्ड हो आपको इसके बारे में ऑलरेडी पता होगा, मैं यहाँ पे बहुत ज्यादा एक्सप्लेन नहीं करूंगा, लेकिन ये चीज मैं ज्यादा रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि Pinterest के ऊपर लोग इतना ज्यादा एक्सटर्नल लिंक्स के ऊपर क्लिक नहीं करते हैं। तो अगर आप अपने प्रोडक्ट और अपने Pinterest पेज के बीच में एक लिंक शॉर्टनर डाल देते हो तो बहुत कम चांसेस रहेंगे कि लोग आपके उस लिंक के ऊपर क्लिक करके आपके एंड रिजल्ट तक पहुंचे। ये चीज तभी पॉसिबल होगी कि आपका वो जो एंड लिंक है वो बहुत ज्यादा अपीलिंग हो और लोग उसे देखने में बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड हो। तो इसलिए अगर आपके यूजर केस में ये चीज आती है तो आप इसे यूज कर सकते हो, वरना मैं इसे बिल्कुल भी रेकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि मेरी सोच के अंदर ये चीज बहुत ही मतलब एक ब्रूट फोर्स मेथड होगा। अगर आप अपने Pinterest पेज से एक अर्निंग जनरेट करना चाहते हो तो कभी भी इसे करना मत, बट अगर आपके पास कोई और चारा ना बचे तो आप इस मेथड से भी एक अच्छी अर्निंग जनरेट कर सकते हो। तो गाइज यही थे वो कुछ मेथड जिन पर काम करके आप डेफिनेटली Pinterest से एक अच्छी अर्निंग जनरेट कर सकते हो। और यहाँ पर लोगों ने अपने फुल बिजनेस क्रिएट करे हुए Pinterest के ऊपर। मेरे नोन में एक बंदा है जो कि Pinterest के ट्रैफिक को डाइवर्ट करके ब्लॉगिंग से ही एक बहुत ही बढ़िया अर्निंग, 4-5 लाख रुपए मंथली अर्निंग Pinterest से ही कर लेता है। तो डेफिनेटली आप भी इस प्लेटफॉर्म को ट्राई करो। इंडिया में ये बहुत ज़्यादा ट्रेंड में नहीं है, लोग इसे ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं। यहाँ पे मैक्सिमम लोग यूएस यूके के ही रहते हैं, तो आपको यहाँ पे एक अच्छी हाई पेइंग ऑडियंस मिल जाती है। बस आपको सही ढंग से इसे इंटीग्रेट करना और यहाँ पे मेहनत करते रहनी है। और अर्निंग मेथड्स मैंने आपको बता दिया। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो डेफिनेटली यार इस वीडियो को लाइक कर देना। कोई चीज़ समझ ना आई हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हो। चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। That's all for this video. I will meet in the next one. Till then, bye bye.